नमस्कार, News nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मोनू चहल। भारत बनाम श्रीलंका तीन मैचों की वनडे सीरीज का पहला मैच श्रीलंका के आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में खेला जाएगा और इस मुकाबले के लिए दोनों टीमें बिल्कुल तैयार हैं। टीम इंडिया के लिए ये सीरीज काफी इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी को देखते हुए भारतीय टीम के जो ओपनिंग है उनसे बड़ी दारोमदार होगा भारतीय टीम को, क्योंकि रोहित होंगे, shubhman gill होंगे, कैसा आगाज करेंगे ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। विराट नंबर तीन पर कैसे स्टार्ट करते हैं इनिंग को, ये भी इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन टीम इंडिया इस मुकाबले में इतिहास रच सकती है। जी हां दोस्तों, भारत के पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है क्योंकि तीन टी ट्वेंटी मैचेस जो हमने खेले थे in fact India versus Sri Lanka के खिलाफ, तो उसमें तीनों मैच भारतीय टीम ने आसानी के साथ जीते थे और सुपड़ा साफ कर दिया था, क्लीन स्वीप कर दिया था श्रीलंका का। अब वनडे की बारी है तो क्या वनडे में भी क्लीन स्वीप करेंगे, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन वनडे में जैसे मैंने आपको बताया, अब तक इंडिया वर्सेस श्रीलंका दोनों टीमों को कंबाइन करके देखें तो एक सौ अड़सठ मैच हुए दोनों टीमों के बीच और निन्यानवे मैच, जी हाँ निन्यानवे मैच टीम इंडिया जीत चुका है। अगर पहला वनडे भारत जीतता है तो भारत की सौ जीत हो जाएगी, यानी कि सेंचुरी लग जाएगी जीत की, और ऐसा करने वाली दुनिया की पहली टीम भारत बन जाएगी। अगर नंबर टू पे बात करें तो छियानवे मैच जीते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम ने और उसके बाद बाकी टीमों का नंबर आता है, लेकिन भारत की टीम फिलहाल नंबर वन पर आ सकती है। और वैसे तो सब मैचेस की बात करें तो भारत ने सबसे ज़्यादा जीते हैं, लेकिन ये मैच अगर भारत जीतता है, सीरीज का पहला मैच जीतता है, तो इतिहास रचा जाएगा और सौ जीत हासिल करने वाली टीम इंडिया बन जाएगी। और इतना ही नहीं बल्कि आप पहला मैच अगर जीतते हैं तो फिर कहीं ना कहीं उम्मीदें ज़्यादा हो जाती हैं, फिर आप वनडे सीरीज़ में आगे हो जाएंगे और यहाँ पर काफ़ी उम्मीदें लगाई जा सकती कि टीम इंडिया अगर एज ए यूनिट और पोटेंशियल पर खेली तो हम सबको यकीन है कि टीम इंडिया आराम से हरा देगी। और जैसे मैंने आपको बताया कि क्रिकेट इतिहास में किसी भी एक प्रतिद्वंदी के खिलाफ 100 वनडे जीत हासिल करने वाली पहली टीम इंडिया बन सकती है। ऑस्ट्रेलिया अब तक 142 मैचों में 96 जीत के साथ है। उसके बाद न्यूजीलैंड का नंबर आता है, न्यूजीलैंड ने 100 वनडे जीत के आंकड़ों के काफ़ी करीब है और श्रीलंका के खिलाफ खेले गए एक सौ सत्तावन वनडे मैचों में 93 जीत के साथ पाकिस्तान इस सूची में नंबर तीन पर है। लेकिन भारत के पास अच्छा मौका है और वैसे ही भारत बनाम श्रीलंका की बात करें तो सभी फॉर्मेट्स में जब भी टीमें आमने सामने होती हैं तो इस वक्त हमेशा हमें दिखता है कि टीम इंडिया का भी डोमिनेंस नजर आता है। लेकिन इस बार rohit sharma की कैप्टनसी में टीम इंडिया इतिहास रच सकती है, ये मैच जीती है और सौ जीत हासिल कीजिए, ऐसा आराम से हो सकता है, हमें ऐसा लगता है। लेकिन जो सबसे बड़ी ताकत है टीम इंडिया की वो है रोहित और विराट, दोनों का कमबैक हुआ है और लंबे समय बाद टीम में आए हैं। तो ये जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है टीम इंडिया की कुछ इस प्रकार हो सकती है। ये देखिए बड़े बड़े नाम आपको नजर आएंगे, यहाँ पर रोहित shubhman gill ओपन करते नजर आएंगे, उसके बाद विराट होंगे, के एल राहुल और के एल राहुल वर्सेज ऋषभ पंत, ये भी दिलचस्प रहेगा किसी टीम में प्लेइंग इलेवन में मौका मिलता है। उसके बाद अगर देखें तो बॉलिंग सुपर हिट है, वहां पर कुलदीप यादव होंगे, अक्षर पटेल होंगे, सिराज होंगे, अर्शदीप होंगे। और वहीं श्रीलंका के लिए श्रीलंका का जो कॉम्बिनेशन है शायद वो उतना अच्छा नहीं है। ये देखिए श्रीलंका की जो प्लेइंग इलेवन है इसमें दो बड़े नाम नहीं होंगे, दिलशान मधुशंका और साथ ही साथ पथिराना, दोनों तेज गेंदबाज वनडे सीरीज से बाहर हो गए हैं, इंजरी के चलते वो नहीं खेल पाएंगे। तो वैसे में मैन टू मैन मार्किंग करेंगे तब भी टीम इंडिया काफ़ी आगे है और यहाँ पर उम्मीद लगा सकते हैं कि भारत R Premadasa stadium Colombo में श्रीलंका को आसानी से हरा देगा और इतिहास टीम इंडिया रच देगी 100 वनडे मैच जीतने वाले। अब आप मुझे दोस्तों ये बताइए कि आपको क्या लगता है, क्या टीम इंडिया इतिहास रचेगी या फिर कहीं ना कहीं श्रीलंका काम खराब कर सकता है? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, अपनी राय दे सकते हैं। लेकिन अब तक जो ये दौरा हुआ है इसमें श्रीलंका की टीम काफ़ी फीकी नजर आई है, काफ़ी कमजोर नजर आई है। लेकिन वनडे में जहां तक बात है, वनडे में टीम इंडिया आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया है भारतीय टीम ने। वर्ल्ड कप में भी आपको याद होगा दोस्तों, हमने लगातार मुकाबले जीते, 10 के 10 मुकाबले जीते थे, आखिर में आकर हम हार गए थे ऑस्ट्रेलिया से। लेकिन वनडे की वनडे में तो टीम इंडिया का जो ग्राफ है ना वो काफ़ी ऊंचा गया है। तो आई थिंक और रोहित विराट के अब आने से टीम काफ़ी मजबूत हो गई है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गई है। तो ऐसे में भाई श्रीलंका मुझे नहीं लगता कि टिक पाएगा। और वैसे भी team India T twenty world cup जीत कर आई है, तो रोहित विराट के जो हौसले हैं वो सातवें आसमान पर हैं। इस वीडियो को लेकर वैसे दोस्तों आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अभी तक अगर आपने न्यूज नेशन और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए।
News nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।